मदवनी में आर्म सेक्ट और गोली कांड के नामजद अभ्युत बबलू यादब गोविंद चौधरी सहित अन्य आठ आग्यात अपराधियों के विरुद्ध दर्ज मामले का खुलासा मदवनी स्पी सत्य प्रकास ने प्रेस्वारता कर किया प्रेस्वारता में बताया गया कि छापेमारी दल के दुवारा तवरित अनुसंधान करते हुए कांड में सनलिपत एक अपराधी गोविंद चौधरी को 11 जून की राध गिरफतार कर लिया गया है अन्य की गिरफतारी के लिए छापेमारी की जा रही है प्रेस वारता में उन्होंने बताये कि अनुमंडल पुलीस पदा अधिकारी कामिनी वाला के निर्देश ने तुरित्वे में छापे मारी टीम गठित किया गया था कांड का तुरित कारवाही करते हुए कांड का उद्वेदन कर सनलिप्त अपराद कर्मियों की गिरफतारी की गई है दरसल बीते दिनों गोविंद चौधरी और उनके साथियों ने सकार्पियों पर सवार होकर अंधादुन गोली फायर की थी जिसमें अस्थानिया अर्जुन कुमार गंभी रूप से घायल हो गया था जो भी जखमी और इलाजरत हैं इसमें हम पुलिस के दवारा त्वरेति अनुसंधान करते हुए और इसमें एक टीम का गठन सदर के नित्रित्म में किया गया और देवेंदर कुमार सरकल इंस्पेक्टर हैं सदर के आईनले ततकाल छापा मारी करते हुए गोविन चौधरी पेशर मजहिंदर चौधरी ठाना पंडॉल को रात्री में ग्रफतार किया गया है यह पूर्व का सातिर अपरादी है पूर्व में भी तीन कांडों में अत्या के रोप में भी यह जेल जा चुका है पिलहाल यह बेल पर था और इसने आकर कि यह घटना को करने का इसने बात स्विकार किया है इसमें जितने बीशावी पुलिस कर्मी है लोग वह मैं इसमें सब को अर्वाड किया जाएगा और इस तरह की सभी घटनाओं को रोकने के लिए हम लोगत परित करवाई हो इसके लिए अब ढौत छूकिस बरक्ते हुए जितना भी इस तरह के घंतना हो रह यहा है?